नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं nbfc market leader Bajaj finance के बारे में। भारी तेजी देखने को मिली है पिछले कुछ दिनों में, आज तो ये 3000 के भी पार चला गया है। तो बहुत सारे इन्वेस्टर जिन्होंने इसमें माल नहीं लिया है नीचे के प्राइस में, उनके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि क्या ये वापस नीचे आएगा भी या नहीं। तो उस सवाल का मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा और साथ ही साथ आगे आने वाले दिनों में कौन से सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल दिखाई दे सकते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए और साथ ही साथ हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए बात करते हैं bajaj finance के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि bajaj finance एक लार्ज कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप है वन लाख सेवेंटी थाउजेंड करोड़ के आसपास का। लास्ट ट्रेडेड प्राइस है थ्री थाउजेंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़, जो कि आज six point five two percent हमें ऊपर दिखा है। अगर बात करें रिटर्न्स के प्रोफाइल के बारे में तो आप देख सकते हैं एक महीने में ये पचास परसेंट ऊपर दौड़ चुका है। कितनी ज़्यादा तेज़ी हमें पिछले तीस दिनों में ही दिखाई दी है। वन ईयर के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं वन ईयर में अभी भी ये ट्वेंटी परसेंट के करेक्शन पे हमें अवेलेबल है। फाइव ईयर के बारे में बात करें, इतनी ज़्यादा गिरावट के बावजूद हमें फाइव ईयर्स में मल्टी बैगर रिटर्न्स इस स्टॉक ने बनाकर दिए हैं फोर हंड्रेड थर्टी थ्री परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स। की मैट्रिक्स के बारे में बात कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो पी रेशियो यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो है थर्टी वन पॉइंट सिक्स थ्री, जबकि सेक्टर का पी है ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स थ्री। अगर बात करें प्राइस टू बुक रेशियो के बारे में तो वो है एट पॉइंट थ्री वन, जबकि सेक्टर का प्राइस टू बुक है वन पॉइंट सेवन वन। आपको याद होगा जब मैंने पहले वीडियोस बनाकर आपको रेकमेंड किया था कि bajaj finance में आप पोजीशन बना सकते हैं, तब इसका पी रेशियो ट्वेंटी के आसपास चल रहा था। तो आप देख सकते हैं कि डेढ़ गुना हो चुका है वैल्यूएशन, भारी तेजी हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। तो अब चलते हैं चार्ट्स पर, कौन सी सिचुएशन यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है, कौन से लेवल्स और टारगेट्स आगे आने वाले दिनों में दिखाई दे सकते हैं, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि मार्केट क्रैश से पहले फाइव थाउजेंड के आसपास ये ट्रेड करता था, लेकिन उसके बाद भारी गिरावट हमें यहां पर देखने को मिली है, जबकि मार्केट्स में थोड़ी खासी रिकवरी भी देखने को मिली थी, लेकिन bajaj finance में वो रिकवरी भी दिखाई नहीं दी थी और गिरावट कंटिन्यू ही रही थी। आप देख सकते हैं टू थाउजेंड के आसपास ये स्टॉक पहुंच चुका था, इसने वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड एटी थ्री यानी कि वन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास अपना लो बनाने के बाद हमें यहाँ पर तेजी देखने को मिल रही है। करंट सिचुएशन के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं इसने अपने हंड्रेड डेज के मूविंग एवरेज को पीछे छोड़ दिया है, जो कि ब्लू लाइन है, ये अपने टू हंड्रेड डेज के मूविंग एवरेज को अप्रोच करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। अगर आप देखें तो पिछले चार या पांच दिनों में भारी तेजी देखने को मिली है, तकरीबन पाँच सौ से छह सौ रुपए की तेजी सिर्फ पिछले पांच दिनों में ही देखने को मिली है। इंडिकेटर्स के बारे में बात कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं मनी फ्लो इंडेक्स का जो नंबर है वो है सिक्सटी थ्री पॉइंट एट सिक्स, यानी कि अभी भी ये ओवरबॉट नहीं हुआ है। इतनी भारी तेजी दिखाने के बावजूद इसमें अभी भी ओवरबॉट जोन में ये नहीं गया है। अगर बात करें इसके आरएसआई के नंबर के बारे में तो आरएसआई का जो नंबर निकल कर आता है वो है सेवेंटी फाइव पॉइंट वन सेवन आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी दिखाई देती है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ डेमोन्स्ट्रेट करता है आरएसआई का नंबर और यहाँ पर हमें थोड़ा सा ओवरबॉट कैटेगरी में जाता हुआ दिखाई दे रहा है आरएसआई का नंबर। एमएसीडी के बारे में भी बात कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि एमएसीडी की सिचुएशन भी कुछ तेज़ी वाली है। काफ़ी समय पहले इसने बुलिश क्रॉसओवर दे दिया था और उसके बाद हमें तेज़ी यहाँ पर कंटिन्यू रहती हुई दिखाई दे रही है। बीच में बहुत बार ऐसी सिचुएशन इमर्ज होती हुई आ रही थी कि एक बियरिश क्रॉसओवर हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और बुलिश क्रॉसओवर कंटिन्यू रहता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई दिया है। अगर बात करें इसमें बॉलिंजर बैंड के बारे में तो आप देख सकते हैं बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड के आसपास सपोर्ट लेने के बाद इसने हमें तेज़ी दिखाई थी। अपर बैंड के आसपास फिर से इसे रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा और स्टॉक ने मीडियन के आसपास सपोर्ट लिया था और उसके बाद जो तेज़ी दिखाई है आप देख सकते हैं अपर बैंड के भी ऊपर ये निकल चुका है। अपर बैंड जो कैलकुलेट होकर आता है वो है 2945 का लेवल और आज जो हमें क्लोजिंग देखने को मिली थी वो थी 3025 के आसपास। मीडियन के बारे में बात करें तो 2396 का लेवल यहाँ पर एज अ मीडियन दिखाई देता है। लोअर बैंड के बारे में बात करें तो 1846 का यहाँ पर लेवल दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको पिवट पॉइंट्स भी दिखाना चाहूँगा तो आप देख सकते हैं जो पिवट लेवल निकल कर आता है वो है 1998, जिसको इसने कब का पीछे छोड़ दिया है। दो रेजिस्टेंस लेवल भी आज ये तोड़ चुका था, लेकिन आज जो हमें रेजिस्टेंस लेवल टूटता नजर आया है वो है 2950 का, जिसको आज इसने तोड़ दिया है और उसके काफ़ी ऊपर हमें आज क्लोजिंग भी देखने को मिली है। तो इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस हो सकता है वो इसका टू डेज का ई एम है, काफ़ी ज़्यादा नज़दीक ऑलरेडी हमें दिखाई दे रहा है। अगर बात करें इसके ऑल टाइम चार्ट के बारे में, जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी, तो हम देख सकते हैं कि यहां पर हमें अच्छे खासे मल्टी बैगर रिटर्न्स इस स्टॉक ने बना कर दिए हैं। कभी भी ज़्यादा डीप करेक्शन यहां पर हमें देखने को नहीं मिला है। कभी भी डीप करेक्शन देखने को मिलता है तो भी अपने येलो लाइन जो कि ट्वेंटी मंथ्स का ईएमए वहां पर यह सपोर्ट लेता है और हमें वापस तेजी कंटिन्यू भी रखता है। तो आप देख सकते हैं इस बार कुछ ज़्यादा ही गिरावट हो गई थी। फिफ्टी मंथ्स के ईएमए की काफ़ी नीचे चला गया था, अपने हंड्रेड मंथ्स के ईएमए को अप्रोच कर रहा था जो कि था वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी एट का लेवल, लेकिन वन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास सपोर्ट लेने के बाद हमें ये तेजी दिखाई दे रही है। पोजीशंस के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आपने बहुत ही ज़्यादा ऊपर पोजीशन बना रखी है तो मेरा मानना है यहाँ पर आपको होल्ड करना चाहिए। लॉस बुक करने का कोई भी रीज़न यहाँ पर दिखाई नहीं देता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अच्छी कंपनी है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है, nbfc का मार्केट लीडर है। अगर आप इसे होल्ड करते हैं तो लॉन्ग टर्म में आपको अभी भी अच्छे खासे पैसे बनाकर जरूर देगा। अगर आपने इसमें नीचे पोजीशन बना रखी है, आप अभी प्रॉफिट में चल रहे हैं। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए लिया है तो इसे प्लीज़ कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए। काफ़ी अच्छे शेयर को आपने चूज़ किया है, वो भी अच्छे प्राइस पर भी लिया है। लेकिन अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो आप इसमें से प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी 50% ऊपर ये चल चुका है एक मंथ के टाइम होराइजन में, और शॉर्ट टर्म investing के लिए इतने ज़्यादा रिटर्न्स काफ़ी होते हैं। अगर बात करें इसमें फ्रेश बाय के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक लेवल बताना चाहूँगा जो कि है 3000 का लेवल। उसके आसपास इसने रेजिस्टेंस फेस किया था और वापस स्टॉक नीचे आता हुआ दिखाई दिया था। तो करंटली उसी के आसपास ये स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर उसे रेजिस्टेंस फेस करना पड़ेगा या नहीं, ये तो आगे आने वाला समय बताएगा। लेकिन अगर हमें यहाँ पर तेजी कंटिन्यू रहती हुई दिखाई देती है तो आगे जो इमीडिएट टारगेट्स बनकर आ सकते हैं वो है 3300 और 3500 के लेवल्स।
फ्रेश बाय के बारे में बात करने से पहले एक सवाल का जवाब देना चाहूंगा जो कि है, क्या ये शेयर वापस कभी नीचे आएगा या नहीं। तो मैं एक रीज़न आपको बताना चाहूंगा क्यों ये शेयर नीचे आ सकता है, वो है टेक्निकल करेक्शन। अब देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा तेज़ी ऑलरेडी ये दिखा चुका है, तो हमें यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, थोड़ा सा टेक्निकल करेक्शन देखने को मिल सकता है। इसलिए मेरा मानना है यहाँ पर हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, थोड़ा सा वेट करना चाहिए फ्रेश बाइंग के लेवल से पहले। फ्रेश बाइंग के बारे में भी बात कर लेते हैं। मैंने आपको रेकमेंड किया था कि 2000 के नीचे इसमें ग्रेट वैल्यू है, अगर आपको ये स्टॉक कहीं पर भी 2000 के नीचे मिलता है तो हमें वहां पर बाइंग करनी चाहिए, क्योंकि ये ऐसा स्टॉक है जो कि सेक्टर के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे मिलता था, लेकिन गिरावट इतनी हो गई कि स्टॉक अपने सेक्टर के साथ ही साथ चलने लगा, तो कितनी ज़्यादा वैल्यू आ चुकी थी, इसलिए मैंने आपको वहां पर रेकमेंड किया था। लेकिन अगर आपने वो मिस कर लिया है तो कोई बात नहीं, हमें थोड़ा वेट करना चाहिए, थोड़ा सा टेक्निकल करेक्शन आ सकता है। तो कौन से लेवल्स हैं जहां पर हमें बाय करना चाहिए उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। 2500 का लेवल मैं एक्टिव इन्वेस्टर के बताना चाहूंगा, क्योंकि वो लेवल काफी अच्छा सपोर्ट है, क्योंकि वहां पर ही हमें 50 डेज का ईएमए और 20 डेज का ईएमए भी दिखाई दे रहा है, तो ये लेवल एक अच्छा लेवल हो सकता है अगर आप एक्टिव इन्वेस्टर हैं। पेशेंट investing करना चाहते हैं और भी ज़्यादा वेट करना चाहते हैं, कंजर्वेटिव investing करना चाहते हैं, तो मेरा मानना है 2200 के नीचे अगर आपको मिलता है तो बहुत ही अच्छा बाय है, क्योंकि आप देख सकते हैं उसी लेवल के आसपास इसने पहले सपोर्ट लिया था और वापस हमें तेज़ी कंटिन्यू देखने को मिली थी। तो लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, कौन से लेवल पे आपको बाय करना है, अभी के अभी बाय करना है या अभी वेट करना है, ये आपका डिसीजन है। लेकिन अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.